नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में हम लोग बात करने वाले हैं अनुपात एवं समानुपात की। अभी तक हम लोग ये जान चुके हैं कि किन्हीं दो राशियों का अनुपात कैसे ज्ञात किया जाता है एवं अनुपात ज्ञात करते समय किन मुख्य बातों का ध्यान रखते हैं। आइए हम तेजी से पुनरावलोकन कर लें। आपने अब तक सीखा है कि किन्हीं भी दो राशियों का जब अनुपात ज्ञात कर रहे हों उसके इकाई पर जरूर ध्यान देंगे। एक समान इकाई वाले राशि का ही हम लोग अनुपात ज्ञात करते हैं। साथ ही साथ हमने जाना है कि अनुपात ज्ञात करने के बाद उसका कोई अपना मात्रक नहीं होता है। आइए ऐसे ही हम अनुपातों के बारे में और भी जानकारी आज इकट्ठा करेंगे। आज मुख्य रूप से हम लोग जानेंगे तुल्य अनुपात, उसके गुणधर्म एवं समानुपात के बारे में। तो आज की कक्षा हम शुरू करते हैं। आइए एक छोटे से उदाहरण से। आपकी कक्षा छह में आज जो बच्चे उपस्थित हैं उसमें लड़कों की संख्या, बॉयज की संख्या मान के चलिए बारह है, जबकि गर्ल्स की संख्या पंद्रह है। हमने दो संख्याएं ली है, लड़कों की संख्या एवं लड़कियों की संख्या। यदि इसका अनुपात ज्ञात करें हम, आप आसानी से ज्ञात कर सकते हैं बिल्कुल। तो चलिए बॉयज का अनुपात गर्ल्स के सापेक्ष में आप निकालें, क्या हो जाएगा बच्चों, कैसे ज्ञात करेंगे हम लोग, बारह अनुपात पंद्रह। और यदि इसका हम सरल सरल रूप करें, सरलीकृत रूप में ले आएं तो क्या हो जाएगा, फोर रेशियो फाइव। अब आइए एक दूसरे आंकड़े पर हम लोग बात करते हैं। आप जिस वर्ग कक्ष में बैठे हैं उसकी लंबाई और चौड़ाई के अनुपात की यदि बात करें, यदि लंबाई बारह सॉरी आठ मीटर है और चौड़ाई दस मीटर है, तब इस लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या हो जाएगा बच्चों? लंबाई अनुपात चौड़ाई बराबर हो जाएगा आठ बटा दस, अर्थात चार बटा पाँच। इसका अर्थ हुआ चार अनुपात पाँच। यहाँ देखिए दो अलग अलग राशियों का हम दो बार अनुपात निकाले हैं, एक बार बॉयज के गर्ल्स के साथ और एक बार लंबाई का चौड़ाई के साथ। बारह अनुपात पंद्रह और आठ अनुपात दस हमने किया है। दोनों का जब सरल रूप लाए हैं, दोनों ही स्थितियों में आप देख रहे हैं कि यह अनुपात एकदम हूबहू बराबर है। तो ऐसे दो अनुपात जो एकदम बराबर हों, ये आपस में तुल्य अनुपात कहलाते हैं। तुल्य का मतलब, तुल्य का अर्थ ही होता है बराबर। तुल्य का अर्थ होता है बराबर, इक्वल। तो वैसा दो अनुपात जो बराबर हो आपस में तुल्य अनुपात कहलाते हैं। तो यहाँ पर बॉयज का अनुपात गर्ल्स के साथ एवं लंबाई का अनुपात चौड़ाई के साथ बराबर बराबर है। तो हम कह सकते हैं कि बॉयज अनुपात गर्ल्स एवं लंबाई अनुपात चौड़ाई क्या है? तुल्य अनुपात है, तुल्य अनुपात है। ऐसे बहुत सारे उदाहरण आपको अक्सर मिल जाएंगे कि दो अनुपातों का मान एकदम बराबर आ रहा है। इस स्थिति में ही उसे हम तुल्य अनुपात कहते हैं। वस्तुतः किसी एक अनुपात के कई तुल्य अनुपात होते हैं। कई कहने का अर्थ है अनगिनत, बहुत सारे, जिसकी कोई गिनती नहीं हो, इतनी संख्या में तुल्य अनुपात होता है बच्चों। आइए अब हम बात करते हैं तुल्य अनुपात के गुण धर्म की। <clears throat> इसके कुछ प्रॉपर्टी हैं। प्रॉपर्टी क्या है जरा समझिए। किसी भी अनुपात में दो टर्म हैं, पहला पद और दूसरा पद, या कहिए अंश और हर। यदि इसके दोनों पदों में किसी निश्चित संख्या से गुना करें तो इस प्रकार जो अनुपात प्राप्त होगा वह हमेशा तुल्य अनुपात ही प्राप्त होता है और वो हमेशा बराबर होगा। जैसे हम कहते हैं कि कोई अनुपात है दो अनुपात तीन, यदि इसके दोनों पदों में अर्थात अंश एवं हर दोनों में किसी भी एक निश्चित संख्या से मल्टीप्लाई करें, जैसे यदि हम पाँच से गुना करें दोनों को, तो हमें प्राप्त होगा दस बटा पंद्रह। तो ये दो बटा तीन और दस बटा पंद्रह जो है आपस में तुल्य अनुपात होंगे, बराबर होंगे। हमने कहा किसी भी संख्या से गुना करने पर, सिर्फ शर्त यह है कि दोनों ही पदों में गुना करना है। अब सोचिए संख्याएं तो अनगिनत हैं, तो इसके अनगिनत तुल्य अनुपात प्राप्त किए जा सकते हैं। जैसे यदि इसे हम सात से गुना कर दें तो क्या हो जाएगा, दो गुने सात चौदह और तीन गुने सात इक्कीस। ये भी तुल्य अनुपात हो गया। दस बटा पंद्रह एवं चौदह बटा इक्कीस भी आपस में तुल्य अनुपात हैं, बराबर अनुपात हैं। इस प्रकार से आप किसी भी अनुपात के अंश या हर को अपने मन मुताबिक बड़ा कर सकते हैं। सिर्फ शर्त यह है, ध्यान ये रखना है कि जितना से आपने गुना किया है अंश या हर में, ठीक उतना ही से गुना दूसरे टर्म में भी करें। अगर अंश में किए हैं तो हर में भी करें, और यदि हर में किए हैं तो अंश में भी किए हैं करें। यानी ज़रूरत के मुताबिक इस तीन को तीस बनाया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। गणित कहता है यदि आपको हर में तीन नहीं तीस की ज़रूरत है तो उसे आप तीस बना लें, लेकिन तीस बनाने के लिए आपने क्या किया है, दस का गुना किया है, तो ठीक इतना ही से इसी दस से अंश में भी आप गुना कर लें। तो इस प्रकार आपको अनुपात का जो एक नया रूप प्राप्त होगा, यह वस्तुतः यही अनुपात लिखा हुआ है, बस थोड़ा स्वरूप उसका चेंज है। ये दोनों एक ही चीज़ है, तुल्य ही है, बराबर ही है। और इस प्रकार से आप <clears throat> बहुत सारे तुल्य अनुपात ढूंढ सकते हैं एवं तुल्य अनुपात की सहायता से कई प्रकार के प्रश्नों का निर्माण आप कर सकते हैं। जैसे सिंपल आप आजकल मोबाइल देखते हैं, फोटो देख रहे हैं, उसको जब जूम करते हैं हम लोग तो क्या होता है, उसका लंबाई और चौड़ाई दोनों बढ़ता है। अब सोचिए कोई पिक्चर है, उसका लंबाई चौड़ाई यदि आपको पता है किसी पिक्चर की लंबाई पाँच सेंटीमीटर है और चौड़ाई तीन सेंटीमीटर है, तो जब आप इसको जूम कीजिएगा तो ये इसी अनुपात में जूम होगा, जितना लंबाई में होगा उतना ही चौड़ाई में होगा। अर्थात यदि लंबाई को बढ़ाते बढ़ाते आप पंद्रह कर दिए हैं तो चौड़ाई कितना हो जाएगा। ध्यान दीजिए, लंबाई को आपने बढ़ा के पंद्रह कर दिया तो चौड़ाई क्या हो जाएगा। तुल्य अनुपात हमारा कहता है कि ये जो पंद्रह है ये कैसे प्राप्त हुआ है, पाँच में तीन से गुना करने पर।
और ये दोनों होगा तो तुल्य ही अनुपात, क्योंकि उसी फोटो को हमने जूम किया है, अनुपातिक मान सेम है, तो जितना अंश में गुना हुआ है उतना ही हर के साथ भी गुना करना पड़ेगा। अर्थात हर के जगह पर आपका वैल्यू कितना आ गया, 9 सेंटीमीटर। तो इस प्रकार बहुत सारे रियल लाइफ के प्रश्न भी आपको सॉल्व होंगे, बनेंगे, साथ ही साथ आप ढेर सारे तुल्य अनुपात भी ज्ञात कर पाएंगे। बच्चों, हम लोग अपने आसपास में प्राकृतिक रूप से जो भी चीज़ें देखते हैं उनमें एक निश्चित अनुपात होता है और उस अनुपात का वो पालन करता है। जैसे हम बात करते हैं खुद की, आदमी का। आदमी पहले बच्चा रहता है, फिर बड़ा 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 और बड़ा हो जाता है। अब बच्चों में जो अनुपात है उसके सर के साइज का, बदन के साइज का, हाथ का, उंगलियों का, वही अनुपात उसके बड़ा होने पर भी चलता रहता है। उसी प्रकार से सब जगह विकास होता है, एक ही चीज़ का किसी का विकास नहीं होता है। और ये अनुपात जब कभी जैसे ही गड़बड़ होता है तो तुरंत पता चल जाता है कि अरे ये तो कुछ गड़बड़ है। जैसे आप कार्टून वगैरह देखते हैं, बड़ा सा सर बना दिया है तो पता चल जाता है आँखों को कि ये अनुपात कहीं ना कहीं गड़बड़ हुआ है। <clears throat> डेली लाइफ में आप जो भी देखते हैं, पत्तों का साइज, फूलों का साइज, फलों का साइज किस प्रकार से तुल्य अनुपात का प्रयोग करता है या तुल्य अनुपात की सहायता से वो हमेशा उसी हिसाब से बढ़ता जाता है। इसके अलावे आप हम लोग जित जो भी संक्रिया करेंगे, जैसे हम कहते हैं केलों की संख्या और केलों का मूल्य, तो जैसे जैसे केला की संख्या बढ़ेगा वैसे वैसे उसका मूल्य भी बढ़ेगा, अर्थात उसका जो अनुपात है वह तुल्य अनुपात का पालन करता है। हम यदि कह दें कि 3 केले का मूल्य 9 रुपया है तो 5 केले का मूल्य क्या होगा? तो 3 केलों का मूल्य का साथ जो अनुपात है ठीक वही अनुपात 5 केले के साथ भी उसका मूल्य का होगा। अर्थात ये दोनों आपको कहा गया है कि तुल्य अनुपात है, और जब तुल्य अनुपात है अर्थात उसको बराबर करके हम प्रक्रिया को आगे बढ़ा सकते हैं और काफ़ी सरलतापूर्वक उत्तर तक पहुंच सकते हैं। तो इसकी सहायता से आप कई प्रकार के प्रश्नों का भी हल कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, आइए अब हम बात करते हैं एक और स्थिति की। राजेश बाजार से कलम खरीदने गया है और वो 15 रुपये में 3 कलम खरीद कर लाया। 15 रुपये में 3 कलम खरीदा। किसने? राजेश ने।
उसी का मित्र है मुकुल, वो भी बाजार गया है और उसने पचास रुपए में दस कलम खरीदा। और दोनों एक दूसरे से बात कर रहे हैं। राजेश कह रहा है मुकुल तुमने कलम महंगा खरीदा है, जबकि मुकुल का कहना है कि नहीं नहीं तुमने कलम महंगा खरीदा है। अब आइए हम लोग मिलकर विचार करते हैं कि इसमें किसने कलम सस्ते में खरीदा और किसने महंगा में खरीदा। बात करेंगे यदि हम राजेश की, तो इसने पंद्रह रुपये में तीन कलम खरीदा है। यदि हम इसका कीमत और कलमों की संख्या का अनुपात की बात करें, कीमत और कलमों की संख्या का अनुपात यदि ज्ञात करें तो क्या प्राप्त हो जाएगा? पंद्रह बटा तीन अर्थात पाँच अनुपात एक। ठीक उसी प्रकार से यदि हम मुकुल की बात करें और इसके लिए भी लगा कीमत या लागत और कलमों की संख्या का अनुपात ज्ञात करें तो देखिए क्या प्राप्त होता है, पचास बटा दस, अर्थात जब आप इसे सरल करेंगे तो आप पाएंगे पाँच अनुपात एक। दोनों ही स्थितियों में देखिए जो लागत मूल्य है और संख्या है कलमों की, उसका अनुपात है पाँच अनुपात एक। दोनों ही स्थितियों में एक समान आया है। इसका अर्थ यह है कि दोनों ने ही समान कीमत के ही कलम खरीदे हैं, किसी ने भी महंगा या सस्ता नहीं खरीदा है। इन दोनों ही स्थितियों में अनुपात समान है। समान का अर्थ है बराबर है। और जब दो अनुपात बराबर बराबर हो जाएं, समान हो जाएं, एक ही रहें, तो उस स्थिति में उसे समानुपात कहते हैं। समानुपात, प्रोपोर्शन। इसके पहले हम लोग अनुपात देख रहे थे, तुल्य अनुपात देखे और कुछ कुछ तुल्य अनुपात के जैसा ही आप देख रहे हैं समानुपात। तो यहाँ पर कौन कौन समानुपात है? पंद्रह रुपये का अनुपात तीन के साथ और पचास रुपये का अनुपात दस के साथ। ये दोनों अनुपात आपस में समान हैं, बराबर हैं, अतः इसे हम लोग समानुपात कहते हैं। इसके लिखने का ढंग कुछ इस प्रकार है, पंद्रह अनुपात तीन, समानुपात का चिन्ह इस प्रकार हम लोग देते हैं, समानुपात पचास अनुपात दस।
ये होगा समानुपात। ऐसे अनेकों उदाहरण आपको मिलेंगे और आगे चलकर आप देखेंगे बहुत सारे प्रश्न हम लोग समानुपात से बनाएंगे। अब ये जो समानुपात है, प्रोपोर्शन जो आपको प्राप्त हुआ है, इसमें ये जो आपको नजर आ रहे हैं पंद्रह, तीन, पचास, दस, ये सब आपस में पद कहलाते हैं, टर्म कहलाता है, पद। अर्थात इस समानुपात में, इस प्रोपोर्शन में कुल कितने पद हैं, आइए देखते हैं। एक, दो, तीन और चार, यानी चार पद मिलकर के समानुपात का निर्माण किया है। <clears throat> बच्चों, इन पदों में जरा ध्यान दीजिए, सबसे शुरू का पद और सबसे अंतिम का पद जो है, दोनों और किनारे पर जो है, सबसे शुरू का और सबसे अंत का, इन दोनों पदों को हम लोग चरम पद के नाम से जानते हैं। कौन सा पद कहते हैं? चरम पद। आशा है आप आसानी से पहचान पाएंगे। इसके अलावे जो पद बच गए, बीच वाले, जो अगल बगल में नहीं है, किनारे में नहीं है, जो बीच में है, इस बीच वाले पद को हम लोग इन दोनों को मध्य पद के नाम से जानते हैं। मध्य पद। आशा है आप समझे होंगे। समानुपात में हमने क्या कहा कि चार पद हैं, जिसमें दोनों ओर किनारे वाले जो पद हैं उसे हम लोग चरम पद, सबसे शुरू वाले को और अंतिम वाले को, और बीच वाले जो पद हैं उसे हम लोग मध्य पद के नाम से जानते हैं। इसके और भी कई उदाहरण आप देख सकते हैं। जैसे एक और उदाहरण हम लेते हैं, चार मीटर कपड़ा का मूल्य एक सौ चालीस रुपया है और इसी प्रकार का कपड़ा जब दस मीटर लिया गया है तो इसका मूल्य तीन सौ पचास रुपये है। ध्यान दीजिए, उसी दुकानदार से वही कपड़ा यदि लिया गया है तो निश्चित रूप से वह एक समान अनुपात में ही होगा। आइए लेकिन फिर भी हम लोग जांच कर लेते हैं। प्रथम स्थिति में कपड़ा की लंबाई और मूल्य का अनुपात यदि देखें तो क्या हो जाएगा, चार अनुपात एक सौ चालीस। आइए इसे हम लोग सरल कर लें। चार बटा एक सौ चालीस, यदि ये कट सकता है तो काट देंगे।
अर्थात ये आ गया एक अनुपात पैंतीस। ठीक इसी प्रकार से दूसरी स्थिति में यदि हम कपड़ा की लंबाई और मूल्य का अनुपात देखें तो हमें ज्ञात करना पड़ेगा 10 का अनुपात 350 से। आइए सरल कर लें, 10 बटा तीन सौ पचास, अर्थात ये आ गया एक अनुपात पैंतीस। दोनों ही स्थितियों में आप देख पा रहे हैं कि अनुपात का जो सरलीकृत रूप है वो एक समान है, अर्थात दोनों ही समान अनुपात हैं। हम कह सकते हैं कि समानुपात है। हम इसे कैसे लिखेंगे? चार अनुपात एक सौ चालीस समानुपात दस अनुपात तीन सौ पचास। यही तो तरीका है समानुपात लिखने का। पढ़ना और लिखना दोनों आप सीख गए हैं। अनुपात का तो चिन्ह पहले से जानते हैं, समानुपात के लिए दो दो डॉट ऊपर और नीचे देते हैं। पढ़ा जाएगा चार अनुपात एक सौ चालीस समानुपात दस अनुपात तीन सौ पचास। अब इसमें जो प्रयुक्त टर्म हैं, पद हैं, कौन कौन है? चार है, एक सौ चालीस है, दस है और तीन सौ पचास है। अब ये पद में इन पदों का नामकरण भी हमने किया है। सबसे शुरू और सबसे अंतिम का जो पद है उसे कौन सा पद कहे हैं बच्चों? चरम पद कहे हैं। तो जरा ध्यान दीजिए, चरम पद कौन कौन हो जाएगा? पहचानिए खुद से। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, चार और तीन सौ पचास, ये दोनों कहलाएंगे चरम पद। चरम पद हमारा हो जाएगा कौन कौन? चार एवं तीन सौ पचास। और यदि मध्य पद की बात करें तो इन दोनों को छोड़ दीजिए, बाकी जो बच गया दो पद कौन कौन बचे हैं? एक सौ चालीस एवं दस, ये दोनों आपस में कहलाएंगे मध्य पद। तो आशा है आप समानुपात समझे होंगे, उसे लिखने का तरीका समझे हैं, पढ़ने का तरीका समझे हैं एवं पदों से जान पहचान आपकी हो गई है। तो आइए अब हम बात करेंगे कि इसे और सरलीकृत रूप में कैसे लिखते हैं। आइए बच्चों, हम एक समानुपातिक टर्म पद लिखते हैं। सोलह अनुपात बारह समानुपात बारह अनुपात नौ, ये एक समानुपात में पद लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग ये जांच करेंगे कि ये समानुपात में है या नहीं है। इसका सबसे पहला तरीका ये है जांच करने का कि समानुपात का अर्थ क्या है बच्चों, दोनों का जो अनुपात है बराबर होना चाहिए। तो आइए हम पहले ज्ञात कर लें 16 का 12 के साथ अनुपात। यदि आप हल करेंगे, खुद से हल कीजिए, सरलीकृत रूप में लाइए, आप पाएंगे इसका सरल रूप है चार अनुपात तीन। ठीक उसी प्रकार से यदि 12 और 9 के अनुपात का सरलीकृत रूप हम ढूंढें तो हमें मिलेगा चार अनुपात तीन। और इन दोनों ही स्थितियों में हम देख रहे हैं कि इसके अनुपात का जो सरल रूप है वो एक समान है, अर्थात हम कहेंगे कि दिए गए पद समानुपात में हैं। यदि सिर्फ कौमा भी दे दिया जाता, सोलह कौमा बारह कौमा बारह कौमा नौ क्या समानुपात में हैं, तो हम लोग जांच कर सकते हैं। या इस प्रकार का कथन लिख दिया गया है और पूछा गया कि कथन सत्य है या असत्य है, तो हम जांच कर सकते हैं। अब ये जो लिखा हुआ है इसे तो आप पढ़ना जान गए हैं, सोलह अनुपात बारह समानुपात बारह अनुपात नौ। गणितीय रूप में इसे हम लोग इस प्रकार भी लिखते हैं, सोलह अनुपात का मतलब बटा बारह और समानुपात का अर्थ बराबर बारह अनुपात का अर्थ बटा नौ। आप इस प्रकार भी लिखकर जांच कर सकते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके कि दोनों ही स्थितियों में बराबर आ रहा है या नहीं आ रहा है। साथ ही साथ हमने कहा कि इसमें जो उपयुक्त पद हैं इन पदों का नाम भी है। क्या है? जो सबसे शुरू और अंत का पद है उसे हम लोग क्या कहते हैं? चरम पद। तो इस स्थिति में यदि आप देखेंगे तो चरम पद कौन-कौन है बच्चों? सोलह एवं नौ। बिल्कुल ठीक पहचान पा रहे हैं आप, सबसे शुरू का और अंत का जो एकदम सीमा पर है, बाहरी सीमा पर है, और जो अंदर में है, बीच में है, उसे हम लोग नाम दिए हैं मध्य पद। तो यहाँ मध्य पद कौन है जरा देखिए, बारह एवं बारह। इस प्रकार आप पदों को पहचान पा रहे हैं। आइए अब हम बात करते हैं इन पदों के कुछ गुण धर्म पर। जो चरम पद हैं इनका यदि गुणनफल ज्ञात किया जाए बच्चों, आइए देखते हैं हम ज्ञात करके। सोलह एवं नौ का क्या ज्ञात हो जाएगा? एक सौ चौवालीस।
ठीक इसी प्रकार से यदि मध्य पदों का भी गुणनफल हम ज्ञात करें, आइए ज्ञात कर देखते हैं क्या प्राप्त होता है। मध्य पद में हमारा है बारह एवं बारह, और बारह गुणा बारह यदि करेंगे तो आपको प्राप्त होगा एक सौ चौवालीस। हम लोग क्या देख रहे हैं कि चरम पद का गुणनफल भी एक सौ चौवालीस आया है, मध्य पदों का गुणनफल भी हमें प्राप्त हुआ है एक सौ चौवालीस। अब सिर्फ ये क्या इसी स्थिति के लिए है, क्या सिर्फ इसी प्रश्न में ऐसा हुआ है कि अन्य जितने भी समानुपातिक वैल्यू हैं सबके लिए ऐसा होगा? ये बात जांच के लिए हम आप पर छोड़ेंगे। और भी समानुपातिक वैल्यू पद आप लीजिए, बहुत सारे किताब में हैं, उसके चरम पदों को गुना कीजिए, मध्य पदों को गुना कीजिए और देखिए कि क्या गुणनफल एक समान हैं। आप पाएंगे कि चरम पदों का गुणनफल और मध्य पदों का गुणनफल एक समान होता है। तो आप इसकी सहायता से भी आसानी से चेक कर सकते हैं, जांच कर सकते हैं कि जो कथन लिखा गया है वह सत्य है या असत्य। चरम पदों को गुना कर दीजिए, मध्य पदों का गुना कर दीजिए, यदि दोनों बराबर आया तो आपका कथन सत्य है। कभी-कभी इन चार पदों में से कोई एक पद गायब भी रहेगा तो आप उसे भी आसानी से ज्ञात कर पाएंगे। <clears throat> आशा है बच्चों आप में समानुपात की समझ विकसित हुई होगी, साथ ही साथ इसके विभिन्न पदों को आप पहचान पाएंगे। यदि कोई पद गायब है तो उसे ज्ञात कर पाएंगे एवं इससे संबंधित कई प्रकार के प्रश्न आपके अभ्यास पुस्तिका में दिए गए हैं। तो हम लोग मिलेंगे नई कक्षा में और नई जानकारी के साथ। तब तक आप क्या करेंगे, खूब खुश रहेंगे एवं अधिक से अधिक अभ्यास के कार्यों को करेंगे। तो इसके सारे प्रश्नों को आप बना जाइए। हम लोग मिलते हैं नई कक्षा में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।